ऐसे बड़े देश हस्ताक्षर करने में शामिल हैं और पहली बार भारत ने कोवीद-19 के मुद्दे पर स्टैन लिया है अरे निश्वास राओ नमस्ते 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 और विश्वास राओ सब ठीक है आईए लो हाथ सानिटाइज कर लो अरे बस यार बस अरे ये क्या है भाई आईए बैटिये काफी दिनों बाद मुला का तुई इस लॉकडाउन ने तो बाहर आना जाना ही बन कर दिया है अब थोड़ा बहुत लॉकडाउन कम हो गया तो मैंने बोला चलो विश्वास राओ से ही मिल लेते हैं इसी भाने आपसे मुलाकात भी हो जाएगी शालिनी जी ए शालिनी देखो जुनेत भाई आये है आई और बताओ सब खैरियत है आपकी पोती कैसी है अल्ला ताला की महरवानी है सब खैरियत है वो मेरे पोती का अभी आने वाली 25 तारी को मेरे पोती का जनम दिन है पाजवा आप सबको उसी का नेउता देने आया हूँ मैं नमस्ते जुनेत भाई नमस्ते नमस्ते भाबी जी कैसे आप बढ़िया और बाबी जी आपको सभी को आना है पुरे परिवार के साथ में आना है आपको प्रिये बिटी कहा है नजर नहीं आ रहे वो ट्यूशन जाने की तयारी कर रही है अच्छा अच्छा आप घर पर भी मास लगाते हैं कितना डरते आप करोना से अरे ऐसे तक कई कोरोना है और कई करोना चले गए अरे कुछ नहीं होता इस कोरोना से है जुनेत भाई ऐसा के के हम किसी और की जान खत्रे में तो नहीं डाल सकते करोना अभी खतम नहीं हुआ है अभी शायद और बढ़ रहा है मैं समझे नहीं बाबीजी आप क्या कह रही है करोना और बढ़ रहा है कैसे देखो मैं समझाता हूं आज भी हम इस कोरोना के चपट स से बाहर नहीं निकले सारी दुनिया इस कोरोना के वाइरस से लड़ रही है और ऐसे में हमें ऐसे प्रोग्राम टालने चाहिए जहां बड़े तादाद में लोग एक जगह पर हिकटा होते हैं पर वैक्सिन तो आई है सही कहा जुनेत भाई आपने वैक्सिन तो आई है लेक अपनी पोती का जनम दिन मना रहे हैं हम सब को वहां बुला रहे हैं सब लोग आएंगे एकटा होंगे ऑफियसली खाना खाते वक्त मां साइड में रख देंगे पता नहीं वहां कौन कोरोना पॉजटीव हो ऐसे ही कोरोना बढ़ रहा है पर इतने लोग घुम रहे हैं एक एक तो कुछ नहीं होता फॉजटीव होज अगर कुछ नहीं होआ होता तो आज अपने देश के हालत नहीं होती जुनेत भाही विश्वास राह हो लोग वैक्सीन लेने के बावजूद और रहने के बावजूद भी कोरोना तो बढ़ी रहा है मैं तो समझता हूँ यह वैट पेटा नमस्ते नमस्ते कैसा चल रहा है आपका ट्यूशन क्लास अच्छा चल रहा है अंकल मैं अभी आपकी बात सुन रहे थी आपने कहा कि कोरोना वैक्सिन पर भरोसा नहीं करना चाहिए जुनेद अंकल जो वैक्सिन हमने बनाई है उसकी टेस्ट कई बार हो चुकी है हमार देश के कई साइंटेस ने उसे बनाने के लिए जीतोड महनत की है और वो भी हमारी जान बचाने के लिए कोई परवा ना किये बगेर और अगर हम कहें कि वैक्सिन पर भरोसा नहीं ये तो उन लोगों की इंसल्ट हो गई जो हमारी जान बचाने के लिए लड़ रहे है हमें अफवाओ पर भरोसा नहीं करना चाहिए जुनेद अंकर ये बात तुमने बिल्कुल सही गई बेटा आखिर ये सब लोग हमारी लिए तो कर रहे हैं तो कुछ जिम्मेदारी हमारी भी है तुमने मेरे जिम्मेदारी का मुझे एसाथ दिला कर बहुत बड़ा ऐसान किया है बेटा अंकर हमें अगर कोरोना को हराना है तो हमें गवर्मेंट के सब रूल फॉलो करने होंगे बस कुछ दिन और समझिये हमने ये लड़ाई जित ली है कोरोना हारेगा देश जितेगा प्रिया सच कहा बेटा आपने हम हमारी खुशी के लिए दूसरों के जान दाओ पर नहीं लगा सकते जनम दिन का क्या है क्यों विश्वास राओ अरे पाच्वा नहीं तो छटा मना लेंगे और बड़े धुम दाम से मनाएंगे बिलकुल मनाएंगे जुनेत भाई हमारी प्रिया भी करोना वोरियर का काम कर रही है यूशन के बाद का काफी समय ये करोना से कैसे बच्चा जाए ये समझाने के लिए जाती है शाबाज बेटा प्रिया बेटी शुक्रिया तुमने तो मेरी आखें खोल दी नहीं तो मैं भी इन अफ़ाव में बहे गया था अब तो मैं भी इस लड़ाई का हिस्सा बनाऊंगा और लोगों को जा कर बताऊंगा कोरोना क्या काब आभी आपने कोरोना वोरियर्स हाँ कोरोना वोरियर्स कोरोना हारेगा देश जीतेगा